हलो एन हाई फ्रेंड्स आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका केबिसी को मिला तीसरा करोड़ पती साथ करोड़ के सवाल पर लिया बड़ा फैसला टीवी शो कौन बनेगा करोड़ पती में अब तक दो लोग एक करोड़ की राशी जीत कर घर जा चुके हैं केबिसी को अब एक और करोड़ पती मिल गया है बिहार के रहने वाले गौतम कुमार ज़ा केबिसी के तीसरे करोड़ पती बने है जिनोंने एक करोड़ रुपे की राशी जीती है सोनी टीवी ने अपने ओफिशल इंस्टाग्राम पर शो का प्रोमो शेयर किया है प्रोमो में शो के होस्ट अमिता बच्चन गौतम कुमार ज़ा के सामने साथ करोड़ रुपे के लिए सवाल पेश करते हैं गौतम से पहले इस सीजन में सनोज, राज और बबीता ताड़े ने भी एक करोड़ रुपे जीते थे के विसी के प्रोमो में पीछे से गौतम कुमार ज़ा की पतनी के समर्थन की बाते बताई जा रही है गौतम को इस मुकाम तक पहुचाने के लिए उनकी पतनी ने काफी महनत की है हाला कि अभी तक इसका नहीं पता चल पाया है कि वो साथ करोड़ रुपे जीते है या फिर नहीं लेकिन ये तो कंफर्म हो गया है कि उन्होंने एक करोड के सवाल का सही जवाब दिया था इसलिए अमिता बच्चन उनके सामने साथ करोड के लिए सवाल पेश करते हैं कौन बनेगा करोडपती का ये एपिसोड सोमवार और मंगलवार को सोनी टीवी पर टेलिकास्ट होगा गौतम कुमार जहा ने आयाइटी धनबाद से इंजीनरिंग की है वो अभी रेलवे में इंजीनियर है गौतम अभी पश्चिम बंगार के आंधरा में सीनियर इंजीनरिंग के पत पत तैनात है बिहार में जहानाबाद के रहने वाले सनोज राज ने केविसी में एक करोड की धनराशी जीती थी साथ करोड रुपे का सवाल नहीं आने पर उन्होंने कुट कर दिया था यही नहीं सनोज राज के बाद अमरावती की बवीता ताड़े ने एक करोड रुपे की राशी जीत कर काम्याबी हासल की थी उनकी ये काम्याबी इसले भी खास है क्योंकि वो एक साधारन बैक्ग्राउंड से बिलॉंग करती हैं और इसके बावजूद अपनी लगन और मेहनत से उन्होंने एक करोड तक का सफर तै किया और अब इन दोनों के बाद गौतम कुमार ज्छा ने एक करोड की राशी जीत कर सबका दिल जीत लिया है इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा